हेलो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है दोस्तों आईए देखते हैं हमारे किड्नी में स्टोन का जो दर्ध है वो कब होता है तो दोस्तों मैं राजी कलिशा अमरावती महरास्ट आपका हमारे यूट्यूब चैनल में हर्दिक स्वागत है दोस्तो आज जब हम जिस प्रोडक्त की हम बात करने वाले हैं, उस प्रोडक्त का जो काम है, वो कैसे होता है, दोस्तो आज हम किड्नी की ओपर थोड़ी सी बात करने वाले हैं, दोस्तो जैसे बहुत से लोगों को किड्नी के अंदा स्टोन होता है, तो दोस्तों जैसे जब जब आपके गुर्दे का जो पत्तर है और आपके किड्नी में जो पत्तर बन चुका है उसका दर्द कैसे होता है उसके सिंटन्स कैसे होते है तो दोस्तों जो दर्द होता है जैसे जैसे आपके किड्नी में जो पत्तर बना हुआ है जो स्टोन बना हु जगह ने होता है तो जो ज्यादा दर्दानी जो भागता है व एक जगह है ने व Switch जाने nehmen अधिम जुने आग महते हैं mm उस्तिन हो एक जगह है तो वह दर्द नहीं करता है तो आपको काफी दर्द होता है तो दोष्टों पत्ति का जो जड़्द है ना अकसर पीछे साइड में होता है यानि हमारे होता है क्योंकि हमारी किट्नी है ना वो पीछे साइड होती है तो इसमें दोस्तों जैसे आपके इरुन के उरीन के अंधर जलन हो रियो हो आपके पेशाब में जलन हो रही हो यानि किड्नी स्टोन आपको कैसे पता करना है कि आपको किड्नी स्टोन हुआ है या नहीं हुआ है तो उसके जो सिम्टम्स है निसा आपके पेशाब में जलन हो रही हो बार-बार आपको यह यूरीन जाने को मन कर रहा हो या आपको जो अगर इस टाइब की तीन कलर में से कोई भी कलर की आपको इरीन हो रही है तो इसका मतलब साफ है कि आपको केड़नी स्टोन होनी की संभावना बहुत ज्यादा है तो दोस्तो नॉर्मल इरीन का जो कलर होता है न वो सपेद होता है जैसे ही जय से ही जो एने जबनी स्टोन होने के आपको चैंसस ज्यादा बते है इशमें कभी-कभी lawsuit इतना आपको इतना खथर ना को फितना हि Onion तिए लिए ठी ने चाकू माहरु दिया हों तो दोस्तों इस इरिन के इंफेक्शन इरिन के प्रॉब्लम मों ऊगर निनी से संबन्दीत सभी प्रॉब्लम कर बाहर निकालने के लिए इसका बहुती बहत्रिन फार्मूला लेकर हमारी धन्मंत्री कमपणी धन्मंत्री डिस्ट्रिबूटर प्राइवेट लिमेटेट कमपणी के CMD आधनी डॉक्टर रमेश पाटिल सर और हमारे MD डॉक्टर प्रकाश कलाटे मामा जो सभी प्रोडक्ट को मैनिफेक्चरिंग करके अपने नद्रों के सामने मार्केट वे सकति द्ह इसको मैनिफेक्चरिंग करके मार्किट में लाते हैंय। Vice दो दोस्तौं इन्हों ने एक । बहुत जानदार यूटे राइट नाम से प्रोड़क्त निकाला है दोस्तों यह जो प्रोड़क्त है ना एक गुर्दी गुर्दी की सभी विमारी में अर्वेदिक और शक्तिशाली उपाय वाला प्रोड़क्त है यह आपकी जो पेशाप की संक्रमन को रोकने में बहुत ज्यादा शुलक्षित प्रोड़क्त है दोस्तों गुर्दी की पत्रिये उसको उठाने का काम करता है गुर्दी का जो काम है उसको पुनर स्ताफित करता है दोस्तों इस यूटराइट प्रोड़क्त के अंदर कौन से घटक्त है दोस्तों इसमें गुलर है दोस्तों गुलर जो है आपके पेशाप में जो रखते स्टाव है आपके पेशाप में पेशाप की जो नलीका है उसमें जो सुजन हो जाती है उसको कम करने में बहुत ज्या कि एक मुख्ष हैने च्छालों के विकारों ने बवासी फिंस में ज्यादा इसमें ज्यादा लाददारी है दोस्तों जैसे आंत्रीक अलसर को कम करने काम भी यह गुलर करता है किड्नी के लिए बहुत ज्यादा फाइदे मन होता है दोस्तों इस में इस प्रोड़क्त में यू अधरा करके औ babies करने काम यह अर्व करता है यह अर्वेड में जैसा मुत्र विकारों यह प्रिशलीत है नहीं जो आपके मुत्राश हीएगीपत्जीन प्रेख पत्री व पूरी तरह से पिःगाल कर साफ करने काम यह पाश्यम्द करता है आपके मुट्णों जो यह यह जो पाशन बेरे दोस्तों आपको बुखार हो, दस्त हो, कफ हो, नीमवयनिया हो, इसमें भी अच्छा काम करता है, इसकी जड़ है न दोस्तों, इसका जड़ है, यह इसका जो ज़से से आपकी जंद मुझ में जो छाले आते हैं, तो इसमें भी ज़स ज़्यादा फाइद हैंने उसे बोलते हैं, तुरे टावा अनूला, तो इस दवा को दवा को जो है न दोसको दिल के रंगा भी का जा सकता है, यह आपके पेशाप का जो रास्ता है, पेशाप का जो विकार है, पेशाप के ने मुतराशय की जो पेशाप की जंदर जो अपने नलीगाउं जो पत ज्यादा फाइदे मन होता है दोस्तों इसमें दोस्तों एक जड़ी बूटी हो रहा है जिसका नाम है पुनर नवा पुनर नवा दोस्तों एक जो है ना ये वेलेरियन पौदा होता है जो आपकी किड़नी लिवर और शरीर में कहीं भी सुजन हो उसको कम करने के लिए बहुत जायता फाइदे मन होता है तो दोस्तों इसमें ऐसे ये चार किसम की बुड़ी बूटी से मोजूद है दोस्तों इस यूटिराइट पूड़क्त जो है ना ये बहुत ही शांदर पूड़क्त बनाया गया है तो जो हुमन किड़नी हेल्ट कंडिशन में बड़ा कारगार होता है दोस्तों इूटिराइट के जो घटक की उपयोगता है जिसा आपके मुत्रों में अप्षिस्त को साफ करने काम गुर्दी के पत्री को और आपके गुर्दी में पत्री होने से रोकने का काम करता है और आपकी गुर्दी की पत्री है जो किड़नी की पत्री है इसको जो पत्तरज अंदर जो बन चुका है उसको तोड़कर पिगाल कर आपके पिशार्ज मार्क से बाहर निकालने का काम यह जो है यूटिराइट प्रोडक्ट करता है दोस्तों आपके जो गुर्दे में कृट्नी में जो जैरीले पदार्त है जो रसायन है उसको निकालने के दोस्तों इसको लेने का तरीका भी बहुत आसन है एक एक यैप्सूल नास्ते के बाद लेना है सुबह में और एक क्याप्ष्ण स्वान को खाना क्षाने के बाद लेना है ऐसा हमें दोस्तों हम 30 जिन बगद रूके नंस्ट पम इस प्रूडक को ले लेते है तो हमारे जो कि किड़नी के अंदर जो स्टोन बना हुआ है वह धीरे-धीरे करके हैंने उस किड़नी के अंदर जो पत्थर है उसको एंदर खोल करके जो प्रोड़क्ट है इसके जड़ी बुटी है वो इसको बारिक पीगाल कर आपके पिशार मार्ट से आपकी पूरे शरीर से तो दोस्तों प्लीज जिन जिन भाईयों को हमारे खिड्नी समस्य या किड्नी स्टून की प्राब्लम हो उन तक की सूडियों को जरूर पहुचाए और हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरी जरूर करो दोस्तों धन्यवाद बस्तों जर दोस्तों भाईब जाूर किड्यांता र्ही जरूर की सूड़े अस्तों प्रूर सब्सक्राइब जरूर सेया साथ का जरूर समस्मानार दोस्तों meno दो सिरूर ॉरूर with a informally kel yang घ्या हो भाईब between the spring is the